तो दोस्तों, दोस्तनियों, सहेलों, सहेलियों, मसातों, मारोटों, भाई और बेनों, कैसे हैं आप लोग, उमीद करता हूँ कि आप सब लोग ठीए, ठाक होंगे, मज़े में होंगे, खेर केरियर से होंगे, और तोरियर जहां भी होंगे, इंजुआ करें होंगे अपनी फुटबॉल जिसकी शुरुवाद 12 सेंचरी में हुई थी फुटबॉल की तारीक में सबसे पहली इंट्रनेशनल मेच इंगलेंड और इसकोटलेंड के दर्मियान हुई थी और उसी मेच ने फुटबॉल को उरूच पे लाया और साथ नेशन्स ने मिलके 21 में 1904 में एक इंट्रनेशनल दे फुटबॉल असोसियेशन जिसे आज आज आप सब लोग फीफा के नाम से जानते हैं फीफा ने 1930 में फर्स्ट वर्ल फुटबॉल चेंपेंशिप और्गनाईज की थी जिसमें उर्गवे ने अर्जेंटिना को दो गोल से हराया था वेसे अगर मोटर फ सेंचिरी में ब्रिटेन में पाई गई थी वहाँ पे फुटबॉल को 2000 येर्स पुराना खेल बताया जाता है के फुटबॉल चायना में खेला जाता था शूजू के नाम से पर कुछ डिफरेंस के साथ वेसे फीफा के मताबिक 211 मुलकों ने अपने आपको फीफा में रिज फुटबॉल में इंट्रेस्टेड होते हैं 2010 में फुटबॉल के प्रीमियर टूर्नामेंट को टेलिविजन पे 26 बिलियन टाइम्स देखा गया था जो कि आज की वर्ल पापुलेशन से भी 3 टाइमस से भी ज्यादा है रीसेंडी जिस फुटबॉल से गेम के लिजाती है उस फुटबॉल का शेप पिछले 120 सालों से चेंज नहीं हुआ और हाँ एक फुटबॉल गेम में सोकर प्लियर एवरेज 9.65 किलो मीटर भागता है वैसे यह तो हम सभी जानते हैं कि फुटबॉल का वर्ल टूर्नामेंट फीफा कराती है वो भी हर 4 सालों में एक बार लेकिन य पर दिन पूरी दुनिया भर में तीन मेंसे दो फुटबॉल पाकिस्तान बनाता है जी हां दोस्तों स्याल कोट जहां पे सबसे ज्यादा फुटबॉल बनते हैं वैसे ब्राजील ने पांच पार फीफा वर्ल कप जीत के एक वर्ल रिकोर्ट बना दिया है वैसे आर आपको क थोड़ी से भी अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा हमारे चैनल तालीम के घर को और दोस्तों इसी के साथ अपने भाई को दीजिए इजाजत अल्लहाफेज